तो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Undead Unluck का एपिसोड नंबर फाइव। तो बिना किसी तरीके के एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जो फूको है वो काफी ज्यादा रो रही होती है गैना की डेथ पे, पर लेकिन दूसरी तरफ जो एंडी है वो बताता है कि जो गैना है उसके पास एक डेथ विश थी कि वो हमेशा से मरना चाहती है, यहाँ तक कि उसका तो मन भी नहीं था लोगों को मारने का, बट लेकिन फिर भी उसको फोर्सफुली मारना पड़ता है। यहाँ तक कि मैंने तो उससे मजाक में ये भी कहा था कि मैं सबसे पहले जब भी जेल से बाहर निकलूंगा मैं तुम्हें ही मारूंगा। एंड ये सुनने के बाद जो गैना है वो सबसे ज्यादा खुश हो जाती थी और उसको लगा नहीं था कि वो सीरियस थी। एंड फिर वो फूको से शुक्रिया बोलता है उसकी विश को पूरा करने के लिए। फूको एंडी से पूछते है कि क्या हम लोग ऑर्गेनाइजेशन को चेंज नहीं कर सकते जिससे कि गेना की तरह कोई और पर्सन ना सफर करे। एंड ये सुनने के बाद एंडी हाँ बोलता है, यहाँ तक कि वो उससे प्रॉमिस भी करता है। ऊपर से वो ये भी बताता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन के लोग हैं जल्दी उनके पास आने वाले हैं उनको लेने के लिए। वो लोग गेना के नाम पे चेयर्स करने वाले थे, पर लेकिन तभी ऊपर एक पोर्टल खुलता है एंड उसमें से एक क्रिएचर निकलता है एंड वो बताता है कि वो उनको पिकअप करने के लिए आया है। एंड यहाँ पे जो एंडी है वो बताता है कि उसको लगा नहीं था कि वो लोग इतने जल्दी आ जाएंगे। अगले ही मोमेंट में दिखाया जाता है कि जो फूको और एंडी है वो लोग मीटिंग रूम के ऊपर ही गिरने वाले थे। जो यहाँ पे फूको थी वो काफी हैरान थी, पर लेकिन दूसरी तरफ जो एंडी है वो अपनी उंगलियों को ही काट देता है एंड उसके बाद बोलता है कि मैं बस हेलो कह रहा हूँ। एंड उसके बाद वो अपनी उंगलियों को लॉन्च कर देता है। पर दूसरी तरफ जो ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स थे वो लोग काफी इजीली उसको काउंटर भी कर लेते हैं। एंडी और फूको अपनी सीट में गिरते हैं एंड यहाँ पे उनको कुछ भी नहीं होता। पर दूसरी तरफ जो शिन है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है उनको देखने के बाद। एंड यहाँ पे शिन का नंबर टू होता है। एंड यहाँ पे तभी हमें जूइस को दिखाया जाता है जो कि नंबर वन होती है एंड वो उनका welcome भी करती है। और तभी अचानक से एक पंच आता है जो कि एंडी को एकदम कुचल देता है, जो कि टाटियाना की तरफ से आया होता है, जो कि नंबर फाइव होती है। और वो काफी ज्यादा गुस्से में थी क्योंकि एंडी वही पर्सन है जिसने कि गैना को मारा है। और तभी अचानक से एंडी जैसे ही अपना तलवार नीचे लगता है, जो यहाँ पे टाटियाना के हाथ थे वो पूरे एकदम कट जाते हैं। पर लेकिन दूसरी तरफ जो नंबर थ्री है बिली, वो उन दोनों को बताता है कि इन मेंबर्स के बीच में लड़ाई करना बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। पर लेकिन दूसरी तरफ जो टाटियाना है वो तो अपना रिवेंज लेना चाहती है, बट अचानक से जो जूइस है वो उनको रुकने के लिए बोलती है एंड एकदम से जो टाटियाना का वेपन है वो बिली की तरफ पॉइंट हो जाता है। एंड दूसरी तरफ एंडी का जो स्वॉर्ड है वो एकदम फूको की तरफ पॉइंट हो जाता है। एंड ये देख के एंडी भी काफी हैरान होता है कि उसका जो हाथ है वो उसके ऑर्डर्स नहीं मान रहा। टाटियाना माफी मांगती है एंड दूसरी तरफ एंडी भी समझ जाता है कि ये काफी ज्यादा पावरफुल है। एंड दूसरी तरफ जो जूइस है वो उन दोनों को छोड़ देता है। उसके बाद एंडी फूको से माफी मांगता है एंड बताता है कि उनको अभी इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ेगी। मीटिंग शुरू करने का टाइम हो गया था, इस वजह से जूइस अपोकलिप्स को बुलाती है जो कि एक बोलने वाला बुक है जो कि फ्रेश ब्लड देख के काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है। एंड उसके बाद वो उनको क्वेस्ट के बारे में बताने लग जाता है। उनके पास छह क्वेस्ट थे, जहाँ पे सबसे पहला क्वेस्ट था बर्न को कैप्चर करना जो कि एक अनआइडेंटिफाइड क्रिएचर है एंड इसका रिवॉर्ड ये होगा कि एक इलेवेंथ सीट भी अलॉट हो जाएगी। सेकंड क्वेस्ट है ईट को कैप्चर करना जिसका रिवॉर्ड होगा अनबर्न का लोकेशन। थर्ड क्वेस्ट है लैंग्वेज को न्यूट्रलाइज करना जिसका रिवॉर्ड होगा दुनिया के सारे लैंग्वेजेस का यूनिफिकेशन। इन सभी चीजों को देखने के बाद जो फूको है वो काफी ज्यादा घबरा गई थी, पर लेकिन एंडी उसको समझाता है कि अभी के लिए उनको जितना हो सके इन्फॉर्मेशन गैदर करना है। एंड उसके बाद हमें फोर्थ क्वेस्ट के बारे में बताया जाता है जहाँ पे उनको नेगेटर अनसीन को कैप्चर करना है जिसका रिवॉर्ड होगा U M कॉल का लोकेशन। फिर हमें फिफ्थ क्वेस्ट के बारे में बताया जाता है जहाँ पे उनको कैप्चर करना है यूएमए पास्ट को एंड उनका रिवॉर्ड होगा आर्टिफैक्ट रेबेलियन नाम की चीज का लोकेशन। एंड उनका फाइनल क्वेस्ट है यूएमए स्पॉइल को कैप्चर करना, जिसका रिवॉर्ड होगा नेगेटिव अनरिपेयर का लोकेशन। वो बुक बताता है कि उनके पास थर्टी फर्स्ट अगस्त तक का टाइम है एंड अगर वो लोग क्वेस्ट को नहीं कंप्लीट कर पाते तो पेनल्टी ये होगा कि यूएमए गैलेक्सी का एडिशन हो जाएगा। जो फुको थी वो काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाती है, बट लेकिन एंटी उसको बताता है कि मुंह बंद रख और चुपचाप सुन। दूसरी तरफ नंबर एट जो कि निको है वो अपने इन्वेस्टिगेटर्स की तरफ से जितनी भी इन्फॉर्मेशन मिली है उनको एनालाइज करने लग जाता है जिसके कहने पे। फिर वो बताने लग जाता है कि वो लोग स्टार्टिंग के तीन क्वेस्ट को ही कंप्लीट करेंगे एंड जो नंबर वन है उसको सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देंगे क्योंकि एक एक्स्ट्रा मेंबर उनको काफी ज्यादा मदद करेगा फ्यूचर में। एंड जो आखिरी क्वेस्ट है स्पॉइल वाला, उन पर तो उनको गिव अप ही कर देना चाहिए क्योंकि उसके बारे में उनके पास कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है और उसका पीछा करने पे वो लोग बस अपने मेंबर्स को खोएंगे। एंड उसकी बातें सुनने के बाद जो जोइस है वो बताने लग जाती है वो लोग स्टार्टिंग के जो तीन क्वेस्ट है उन्हीं को प्रायोरिटी देने वाले हैं। इस बार वो लोग बस अपनी फोर्स को स्ट्रॉन्ग बनाने पे ध्यान देंगे एंड जो आखिरी क्वेस्ट है उसको इग्नोर करके पेनल्टी को एक्सेप्ट कर लेंगे। वहीं दूसरी तरफ जो फोको है वो नंबर सेवन जिसका नाम टॉप है उससे पूछती है कि आखिर यह बुक है कौन, तो फिर टॉप बताने लग जाता है कि उस बुक का नाम है अपोकलिप्स। ये सबसे पहला आर्टिफैक्ट है जो कि उनको अर्थ में मिला है एंड जब सभी मेंबर्स एक साथ बैठते हैं तभी ये बुक खुलता है एंड उनको एक टास्क देता है एंड अगर वो लोग उस टास्क को कंप्लीट करते हैं तब उनको रिवॉर्ड्स मिलते हैं एंड अगर वो लोग नहीं कर पाते तब उनको पेनल्टी मिलती है। वो क्वेश्चन करती है कि क्या ये सब कुछ करना वर्थ भी है क्योंकि आखिर में उन्हीं लोगों को चोट लगने वाली है। यहाँ तक कि जो गहना है उसको भी ये सब करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो लोग और भी लोगों को ऐसे कैप्चर करेंगे जैसे कि उन्होंने एंडी और उसको कैप्चर करने की कोशिश की थी। वो बताती है कि वो सभी लोग नॉर्मल इंसान ही है जिनके पास थोड़ी सी एबिलिटीज हैं एंड वो चाहती है कि ये सब कुछ रुक जाए, पर लेकिन जो जूइस है वो बताती है कि 98 टाइम्स अर्थ पे रूल ऐड हुआ है। लैंग्वेज, रेस, डेथ, सिकनेस ये सब कुछ फ्यू एग्जाम्पल्स है। हर कुछ महीने में पेनल्टीज ऐड होती रहती है जिनके बारे में लोगों को पता भी नहीं चलता एंड इसी वजह से उनको ये सब कुछ करना पड़ता है ताकि क्वेस्ट कंप्लीट होने के बाद वो लोग स्ट्रॉन्ग बन सके एंड जिनके पास भी पावर है वो लोग न्यूट्रलाइज हो सके एंड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होने के बाद वो लोग उस पर्सन को मार सके, उस गॉड को जो कि उस बुक के पीछे है। कुछ भी करके उनको सभी सीट्स को फुल रखना है जिससे कि उनके पास बैकअप रेडी रह सके। एंड यहाँ पे जो अनडेड और अनलक है वो दोनों काफी ज्यादा डेंजरस थे, इसी वजह से उसने उन दोनों के डिस्पोजल का ऑर्डर दिया था, पर लेकिन शिन के कहने पे वो उन दोनों को मौका दे रही है। फुको फिर भी हेजिटेट कर रही थी। ये देख के जुइस बोलती है अगर तुम ऑर्गेनाइजेशन में कुछ भी चेंज करना चाहते हो तब तुमको नंबर वन स्पॉट लेनी पड़ेगी एंड नंबर वन स्पॉट लेने के लिए तुमको सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। एंडी और बकवास नहीं सुन सकता था एंड वो सीधा अपोकलिप्स का मुंह पकड़ता है एंड उसे पूछता है कि आखिर सबसे ज्यादा हार्ड क्वेस्ट कौन सा है। अपोकलिप्स काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है एंड वो एंडी का हाथ खा लेता है एंड बताता है कि आखिरी वाला स्पॉइल। उसकी बातें सुन के सभी लोग काफी हैरान हो जाते हैं एंड दूसरी तरफ जो एंडी है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता एंड वो बोलता है कि उसके जो टीम मेंबर्स है वो फूको और शिन होने वाले हैं एंड जो क्वेस्ट है वो भी एक्सेप्ट हो जाता है। एंड ये देखने के बाद जो शिन है वो काफी ज्यादा शॉक रह जाता है। फिर हमें शिन के असिस्टेंट को दिखाया जाता है जो कि फूको की मदद कर रही होती है ड्रेस होने में। फूको उसको वार्न करती है उसको टच करने पे, बट लेकिन जो मुई है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी। मुई उसको कंग्रेचुलेशन भी कहती है एंड यहाँ पे फूको के पूछने पे मुई बताती है कि वो उनके साथ नहीं आने वाली क्योंकि वो ना ही राउंड टेबल की मेंबर है, ना ही उसके पास एम्बलम है एंड ना ही वो एक नेगेटिव है एंड क्योंकि वो उसके साथ नहीं जा सकती इसी वजह से वो एकदम फूको से रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज शिन का ख्याल रखने के लिए। दूसरी तरफ हॉल में जो एंडी है वो बिना कपड़ों पहने एकदम भाग रहा था एंड यहाँ पे जो शिन है वो भी उसके पीछे पड़ा था।
बट एक्सीडेंटली जो एंडी है वो फूको को टच कर लेता है एंड यहाँ पे तभी एक इंसिडेंट हो जाता है जिसकी वजह से एंडी के बचे कुछ कपड़े भी गायब हो जाते हैं उस मैग्मा की वजह से जो कि दीवार से निकला था। एंडी को कपड़े पहनने से कोई फर्क नहीं पड़ता एंड उसको बस क्वेस्ट में कंप्लीट करना है जल्दी से। बट लेकिन जो शिन है वो उसको एक्सप्लेन करता है कि उसको एक सूट, नेक टाई एंड एम्बलम की जरूरत पड़ेगी क्वेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए। ये देखने में किसी कॉस्प्ले की तरह लगेगा बट लेकिन ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो नेक टाई है वो किसी भी पब्लिक सर्विस के लिए फ्री एंट्री देगा, यहाँ तक कि वो किसी भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट भी करके देगा। दूसरी तरफ जो एम्बलम है वो क्वेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी तरफ जो सूट है वो बुलेट प्रूफ है एंड यहाँ तक काफी ज्यादा ड्यूरेबल भी। स्पॉइल को ढूंढने के लिए उनको पूरी दुनिया घूमना पड़ेगा, इस वजह से ये सभी चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पर लेकिन दूसरी तरफ जो एंडी है उसको इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये उसको बस एक हेलीकॉप्टर की जरूरत है क्योंकि वो फूको को एक डेट पे ले जाना चाहता है बादलों में। एंड जो शिन है उसको सभी चीजें खुद ही से हैंडल करनी पड़ेगी। बट लेकिन तभी एकदम से अलार्म बजने लगता है एंड ये इन्फॉर्म किया जाता है कि एक प्रिजनर भागने लगा है एंड सबको ये ऑर्डर मिलता है कि जल्द से जल्द उसको कैप्चर करने के लिए। जो टॉप है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स के लिए। दूसरी तरफ जो मो है वो उस पर्सन की इन्फॉर्मेशन देखने लग जाती है कि उसकी एबिलिटी क्लोथ्स है। वो पर्सन दूसरों की बॉडी में चिपक जाता है एंड उसके बाद उस पर्सन की जो ड्रीम क्लोथ्स है उन पर ट्रांसफॉर्म हो जाता है एंड उनकी जो बॉडी है उन पर टेक ओवर कर लेता है। दूसरी तरफ हमें उस प्रिजनर को भी दिखाया जाता है जो कि स्पाइडरमैन से कम नहीं होता एंड दीवार पे ही चल रहा होता है। एंड यहाँ पे तभी एकदम से वो एंडी पे हमला करता है एंड यहाँ पे एंडी की गर्दन तोड़ देता है। पर एंडी इतने से कहाँ हारने वाला था, वो एकदम से अपनी गर्दन को रिपेयर करता है एंड उस बंदे को एक हेडबट मारता है जिसकी वजह से वो बंदा वहीं पे बेहोश हो जाता है। शिन को तो लगता है कि एंडी ने इस बंदे को मार ही दिया, पर लेकिन जो मुई है वो बताने लग जाती है कि जब भी ये बंदा किसी की भी बॉडी को टेक ओवर करता है एंड वो सामने वाला पर्सन और मूव नहीं कर पाएगा तब ये बंदे को दूसरा शिकार ढूंढना पड़ता है क्योंकि वो फोर्सफुली किसी की भी बॉडी को मूव नहीं करवा सकता। पर लेकिन तभी जो स्पाइडरमैन था उसकी आंखें खुल जाती है एंड वो सीधा जाके मुई की बॉडी को टेक ओवर कर लेता है। एंडी को उसके कपड़ों में कोई भी चेंजेस नहीं दिखते, बट लेकिन जो शिन है वो बताता है कि हाँ उसके कपड़े अलग हो रखे हैं। बट लेकिन दूसरी तरफ जो यहाँ पे मुई है वो एकदम से उन पर हमला करती है एंड यहाँ पे जो एंडी और शिन है वो उसके हमलों को बस बस ब्लॉक ही कर रहे थे। एंडी शिन से बोलता है कि आखिर वो कुछ करता क्यों नहीं, तो फिर शिन बताता है कि उसकी जो एबिलिटी है वो म्यू पे काम करेगी बट लेकिन उसके कपड़ों पे नहीं। जो सुन के एंडी उसकी एबिलिटी को यूजलेस बोलता है, बट लेकिन शिन उसको याद दिलाता है कि लास्ट फाइट में उसी की एबिलिटी ने उसको हराया था। पर एंडी बताता है कि उनकी जो फाइट है वो कंप्लीट ही नहीं हुई थी, इस वजह से वो ऐसे फालतू के अजम्पशन नहीं लगा सकता। एंड यहाँ पे वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग अपनी जो फाइट है वो जरूर से खत्म करेंगे। पर दूसरी तरफ फूको नोटिस करती है कि जो मुई थी वो काफी ज्यादा सैड थी क्योंकि वो उसी पर्सन पर हमला कर रही है जिसके बारे में वो सबसे ज्यादा चिंता करती है, इस वजह से वो चीजों को अपने हाथ में लेने का कोशिश करती है एंड वो सीधा जाके मुई को टच करती है। पर लेकिन एकदम से उसको मुई का हाथ लगता है एंड यहाँ पे उसके नाक से पूरा खून निकलने लगता है। तभी जो फूको है वो उससे माफी मांगती है एंड बोलती है कि हम लोग अभी मिले हैं पर लेकिन मेरे को कुछ करना ही था। एंड तभी फूको का अनलक काम करता है एंड यहाँ पे मुई के सर में एक पत्थर गिरता है जिस वजह से वो बेहोश हो जाती है। एंड यहाँ पे जो मुई है वो फूको को शुक्रिया बोलती है। जो क्लोथ वाला क्रिएचर था वो एकदम से फूको की तरफ बढ़ता है क्योंकि वो फीमेल टारगेट ज्यादा प्रेफर करता है। पर लेकिन दूसरी तरफ जो एंडी है वो कहाँ पे फूको को कैप्चर होने देने वाला था, फुल स्पीड में फूको के सामने पहुंच जाता है एंड यहाँ पे वो जो क्लोथ वाला क्रिएचर था वो एंडी पे चिपक जाता है। एंडी बताता है कि उसका जो अनलक है वो दूसरों के हाथों में काफी ज्यादा डेंजरस हो सकता है एंड आखिर वो ऐसी चीजें क्यों कर रही है। तो फिर फूको बताती है कि उसको पता था कि जो एंडी है वो उसको बचा लेगा, इसीलिए मुई को होश आता है एंड वो काफी ज्यादा दुखी होती है कि उसने उस पर्सन पे हमला किया जिस पर्सन ने उसकी जान बचाई है। पर लेकिन जो शिन है वो उसकी तारीफ करता है उसके कुंफू मूव के लिए एंड वो उसको ट्रेनिंग करने के लिए बोलता है और भी। पर तभी उन सभी का फोकस एंडी पे जाता है क्योंकि उस यूएमए ने अब तक कोई कपड़ों पे ट्रांसफॉर्म नहीं किया था एंड ना ही उसने एंडी पे कंट्रोल लिया था। एंड तभी वो क्रिएचर एकदम बात करने लग जाता है एंड गुस्से में एंडी की चॉइस को बताता है कि उसको ऐसे कपड़े चाहिए जो कि कभी डिस्ट्रॉय ना हो एंड जब भी अगर डिस्ट्रॉय हो जाए तो रिजनरेट हो जाए एकदम से। पर एंडी उसकी बेइज्जती करते हुए बताता है कि वो इतना भी नहीं कर सकता एंड वो कितना ज्यादा इनकेपेबल है। पर लेकिन ये सुनने के बाद वो जो क्रिएचर है वो एकदम बोलने लग जाता है कि वो ऐसे कपड़ों में ट्रांसफॉर्म होकर दिखाएगा उसको एंड उसके बाद उसकी जो बॉडी है उसको भी टेक ओवर करेगा। वो बोलती है कि उसने एंडी को टच किया था पर लेकिन जो अनलक है वो अब तक आया नहीं है। पर लेकिन तभी अचानक से एक बीम आती है जो कि एंडी को पूरा राख में बदल देता है। दूसरी तरफ नीचे से निको माफी मांगता है किसी की भी डेथ पे एंड वो बताता है कि एक एक्सपेरिमेंट फेल हो गया था जो कि दूसरे मेंबर फिल के साथ कर रहा था। दूसरी तरफ एंडी बिल्कुल भी खुश नहीं होता क्योंकि ये जो क्लोथ्स है इन्होंने पचास सेकंड ले लिए रीजनरेट करने के लिए एंड यहाँ पे जो फूको है वो उस क्लोथ यानी कि उस क्रिएचर को क्लोथी नाम देती है क्योंकि ये कुछ ज्यादा सूट कर रहा है। पर लेकिन दूसरी तरफ क्लोथी काफी ज्यादा गुस्से में होता है क्योंकि वो एंडी को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। दूसरी तरफ जो शिन है वो भी काफी हैरान होता है कि जो एंडी है उसने क्लोथी को अपना सर्वेंट ही बना लिया है एंड यहाँ पे ये भी अनाउंस हो जाता है कि जो एंडी है उसने क्लोथी को कैप्चर कर लिया है। और दूसरी तरफ जो टॉप है इस अनाउंसमेंट को सुनने के बाद काफी गुस्सा होता है क्योंकि उसका जो पार्टनर है वो काफी ज्यादा स्लो तैयारी कर रहा था एंड पॉइंट मिलने की वजह से जो एंडी की पोजीशन है वो भी नाइन्थ हो जाती है। एंड तभी एक मैसेंजर आता है एंड बताने लग जाता है कि न्यूयॉर्क की स्ट्रीट्स में एक यूएमए की एक्टिविटीज डिडक्ट हुई हैं जो कि स्पॉइल के रिलेटेड है, जो कि क्वेस्ट में भी मेंशन था। एंड ये इन्फॉर्मेशन सुनने के बाद जो एंडी है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि जापान के वर्कर्स से वो काफी ज्यादा बोर हो गया था क्योंकि वो काफी ज्यादा छोटे होते हैं। एंड दूसरी तरफ जो फूको है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाती है कि जो बर्गर्स है वो दूसरे कंट्री में डिफरेंट है। एंड इसी तरीके से ये जो एपिसोड है वो खत्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको एपिसोड कैसा लगा एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो बस आज की वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।